नमस्कार बागवान बाइयो अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो हमारा चैनल जरूर सस्क्रायब करें और अगर आप कुछaking अपने पुरखना चाते हैं याे को में बॉक्स में जरूर कमेंट करें तो बागवान भाई आज हम बात करेंगे वालनट साइज पर होने वाले सप्रेक के बारे में और बात करेंगे कि मिक्सिंग कॉंबिनेशन अगर ठीक ना रहे तो आप के इसके परिणाम क्या हो सकते है और अगर आप हैवी डोस डालते है फिर क्या परिणाम हो सकते है और या फिर अगर आप दिन को यानि धूप में हाई टेंपरेचर में सप्रे करेंगे तो इसके क्या परिणाम हो सकते है तो बागवान भायों पहले बात करते हैं हम वालनट साइज जब आपकी सेव का दाना हो जाएगा तो उस टाइम की कौन सी सप्रेय करें तो बागवान भायों आपको बेवी स्टीन डालना है और साथ में इंडोफिल यानी डायथेन डालना है और कैल्शिम प्लस बोरोन जो आ इतने पैर को कैल्शिम दे पाएंगे तो ही आपकी फ्रूट की क्वालिटी और फ्रूट का जो वेट है फ्रूट का जो अकार है वह अच्छा बनेगा भागवान भायों कुछ कौरी जा रही थी कि अभी एंपीके डाल सकते है या नहीं तो बागवान भायों अब आप सकती है क्योंकि nitrogen कलर में कमी दे सकता है और आपके रस्टिंग की जो शिकायत है वह भी ज्यादा हो सकती है तो बागवान वायो अब मिक्सिंग कंबिनेशन ओवर्डोज और हाई टेंपरेचर में कीगी स्प्रे का कारण क्या बन सकता है कि मुझे एक कोरी आई थी वागवान वायो और यह जो आप देख पा रहे है इसमें इस जो यह जो बागवान है मतलब हर जितने भी पेड़ है सब में यही प्रॉब्लम आ बागवान भायो आपको भी इस सावधानी बरतनी है और आपको स्प्रे का सबसे अच्छा टाइम सुबह के टाइम या शाम के टाइम करें और जो दौईया मिक्स करते हैं इसको बिलकुल 200 लीटर पाने में ही मिक्स करें पानी को ज्यादा या कंद ना रखें बिलकुल इसके कारण भी आपके जो प्रेड में एक शती हो सकती है तो बागवान भायो आज के लिए इतना ही काफी था अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज सुस्क्राव करें